नमस्कार। सारे देश की नजरें आज राजस्थान पर लगी रही, जयपुर में, जहां सचिन पायलट अनशन पर बैठे हुए थे अपनी सरकार के खिलाफ। इस मुद्दे पर बातचीत के लिए जयपुर से जुड़ रहे हैं Vinod Pathak जी, हमारे चैनल पर आते रहे हैं। Welcome Vinod ji आपका। और विनोद जी ये बताइए, आप तो खुद होके आए हैं मौके पर, आज का पहले तो हमें ये बताइए दिन भर वहां क्या किया सचिन पायलट ने और एक दिन के अनशन में सही मायनों में कितने घंटे वो अनशन पर बैठे और क्या एक्टिविटीज रही वहां?
अ, देखिए, बात थी कि शाम चार बजे तक वो अनशन पे रहेंगे और कोई साढ़े ग्यारह के आसपास ये अनशन शुरू हुआ। मतलब भीड़ तो सुबह से, मतलब जो एक जगह उन्होंने चुनी थी वो चारों तरफ एक शहीद स्मारक है और चारों तरफ से बाउंड्री है, तो आप मानिए कि उसमें कोई हजार दो हजार आदमी ही आ सकते हैं। बहुत बड़ी जगह नहीं थी, चारों तरफ बाउंड्री थी उसके। तो आए थे और उन्होंने कहा था कि अनशन में सिर्फ जो है मौन धारण करके रहेंगे, बातचीत नहीं करेंगे। और यही हिदायत वहां से लोगों को दी जाती रही कि साहब आप नारे मत लगाइए, आप और भी कुछ मत बोलिए, क्योंकि ये एक मौन अनशन है। तो मौन रह के जो है उन्होंने अपना संदेश जो है चीख चीख के कहने की कोशिश की। मौन में भी एक चीखना था। और जो सबसे बड़ी चर्चा रही वो जो बैकड्रॉप पे लगाया था उन्होंने, जो बैकड्रॉप था उसमें सिर्फ महात्मा गांधी जी का एक बड़ा सा एक फोटो था और लिखा था अनशन, वसुंधरा सरकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ अनशन।
हम्म
तो चर्चा ये भी रही कि साहब एक तो बैकड्रॉप जो लगाया था उस पे ना कांग्रेस पार्टी का कोई सिंबल, ना किसी नेता का फोटो, कुछ भी नहीं था।
हम्म
तो ये क्या मान लिया जाए कि अब ये रास्ता अलग चुनने की दिशा में आगे बढ़ गए हैं। और वहां जो गाने बन रहे बज रहे थे वो भी बड़े दिलचस्प थे कि मेरा रंग दे बसंती चोला और <laughs> शहीदों वाले और वैसे गाने वहां जो है बज रहे थे। तो अब किसने उन गानों का चयन किया जो बिल्कुल शहीदों मतलब शहीद फिल्म का गाना था या भगत सिंह का गाना था <laughs> या
क्रांति फिल्म के, मनोज कुमार की फिल्मों के गाने।
हाँ हाँ, वैसे वैसे गाने वहां बज रहे थे, क्रांति के और शहीद के गाने, देशभक्ति के गाने बज रहे थे। अब वहां भ्रष्टाचार को लेके कोई गाना नहीं बजा।
अच्छा, वैसे ये एक भाई देखिए, आपने कहा तो ये तो मुझे लगता है कि निजी अनशन था, इसलिए वो पार्टी के बैनर पे तो कर नहीं रहे थे।
हाँ
भाई कांग्रेस के बैनर पे नहीं किया उन्होंने, एक बात तो ये साबित कर दी कि वो एज ए कांग्रेसमैन वहां पर नहीं बैठे।
हाँ।
वो उनका इंडिविजुअल अनशन था, वसुंधरा के खिलाफ था।
हम्म
अब गांधी जी तो सबके हैं, गांधी जी की तो तस्वीर लगाने का।
हम्म
लेकिन आपने एक बहुत इंटरेस्टिंग बात शुरू में कही कि वो मौन था, तो मुझे लगता है कि अगर वहां पे दस दस बीस लोगों की भाषणबाजी हो जाती तो राहुल, सोनिया, अशोक गहलोत सबके खिलाफ भाषण हो जाता फिर वहां।
हम्म। हाँ, वहां जो नारे लग रहे थे, जो पब्लिक नारे लगा रही थी, क्योंकि सचिन पायलट की अपनी एक फैन फॉलोइंग है राजस्थान में, और गुर्जर समाज के तो है ही, गुर्जर समाज के भी काफी सारे लोग थे वहां पे, भीड़ में औरतें आई थी बाकायदा।
हम्म
बिल्कुल, आप राजस्थान तो कलरफुल एक स्टेट है, आप देखेंगे यहाँ कलरफुल कपड़े काफी, जैसे पीले रंग की चुन्नियां डाल के आप अलग ही दिख जाता है एक माहौल जो है।
हम्म हम्म।
तो सब यही है, बोले हमारा मुख्यमंत्री कैसा हो, सचिन जैसा हो, ऐसे नारे। और I love you Sachin जो बड़ा चलता है यहाँ पे, एक नारा सचिन जब भी दिखता है तो I love you Sachin वाला चलता है। तो पब्लिक में हाँ उस तरीके का जो है वो एक माहौल था।
अच्छा। हम्म
पर चूंकि स्पॉट ऐसा था कि वहां बहुत ज्यादा लोग आ नहीं सकते थे, तो बाहर ही थोड़ा बहुत जो है शोरगुल होके, और मतलब ये नहीं कह सकते कोई शक्ति प्रदर्शन भीड़ को लेके नहीं था, मुझे ऐसा लगा, क्योंकि भीड़ अगर सचिन को जुटानी होती तो कोई बड़ी जगह का वो चयन होता। एक संदेश देने की कोशिश थी, पर जो वहां जो ज्यादा चर्चा यही थी कि सचिन जो है अब मतलब लोग उनके समर्थकों को ये बड़ा भरोसा था कि शाम को सचिन जब ये धरना समाप्त होगा, मौन अनशन समाप्त होगा, तो शायद कोई बड़ा अनाउंसमेंट जो है करेंगे, पर अभी तक नहीं हुआ है।
हम्म
पर एक बात जो कांग्रेस की तरफ से आई है कि शाम ये पवन खेड़ा की आज दिन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी ए आई सी सी में, तो उन्होंने उनसे जब ये सवाल पूछा गया सचिन को लेके, अनशन को लेके, तो उन्होंने कहा शाम को जयराम रमेश इस पर बयान जारी करेंगे।
हम्म हम्म
तो मतलब कांग्रेस इस पे बयान जारी करेगी। और इस पे एक डेवलपमेंट और है कि दो दिन से कांग्रेस जब से इन्होंने अनाउंस किया था कि भाई मैं ये अनशन करूंगा, तो एक आ, कोशिश में थी कि किसी तरह अनशन ना हो।
हम्म
और जो यहाँ के प्रदेश प्रभारी हैं सुखजिंदर सिंह रंधावा, वो भी दौड़े दौड़े जयपुर आ रहे थे, पर आज सुबह ही अचानक पता चला कि उन्होंने अपना दौरा रद्द कर दिया है, अब वो कल आएंगे।
हम्म।
तो मतलब कांग्रेस जो प्रयासों में जुटी थी इनको मनाने की, करने की, और जब मैं माने नहीं तो उन्होंने अपने प्रयास छोड़ दिए हैं। और दिन में जैसे ही इनका अनशन शुरू हुआ तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने एक अपना वीडियो जारी कर दिया फेसबुक पे।
अच्छा।
छह मिनट से ऊपर के वीडियो में उन्होंने ये कहा कि मैं राजस्थान को दो हज़ार तीस तक नंबर वन स्टेट बनाना चाहता हूँ।
अच्छा।
एक तरफ एक नेता जो कुर्सी के लिए साढ़े चार साल से लगा हुआ है कि मुझे कुर्सी मिल जाए, वो अनशन पे बैठा है, और जिसने कुर्सी कब्जा मतलब जिसने कुर्सी पे फेविकॉल लगा के जो बैठा वो कह रहा है कि मैं इस कुर्सी को छोड़ूंगा नहीं, दो हज़ार तीस तक मैं इस प्रदेश को जो है नंबर वन बनाऊंगा।
हम्म। हाँ, उन्होंने तो मत अशोक गहलोत का तो बिल्कुल स्पष्ट है, वो कॉम्प्रोमाइज किसी भी तरीके से करने के लिए तैयार नहीं है। और जहां तक कांग्रेस हाईकमान की आपने कहा कि वो प्रभारी जो है वो आज सुखविंदर सिंह कौन थे वो नहीं पहुंचे, मुझे लगता है कि इससे जो है कांग्रेस ने थोड़ा सा डिस्टेंस बनाने की भी कोशिश की कि ठीक है करने दो, क्योंकि क्योंकि दिल्ली में जितने भी अखबार थे दो दिन से उनमें एक ही हेडलाइन थी कि ये जो इस सचिन पायलट ने ऐलान किया है ये एंटी पार्टी एक्टिविटी माना जाएगा।
बिल्कुल। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
इंडियन एक्सप्रेस वगैरह तो हेडलाइन बनाया उन्होंने।
हाँ, ये रात को, हाँ, रात को, हाँ नहीं, रात को बकायदा एक अ, बयान जारी हुआ है पार्टी की तरफ से, जिसमें इसको बोला है कि एंटी पार्टी एक्टिविटी माना है इसको।
हम्म। हम्म।
तो कुछ लोगों का तो कहना है कि उसी को नोटिस मान लिया जाए, मतलब जो कांग्रेस का बयान है वही सचिन के लिए नोटिस ही है एक तरीके का।
हाँ।
पर उसके बावजूद सचिन नहीं माने हैं। और उन्होंने एक ये भी चर्चा थी कि भाई सचिन ने कहीं ये, ये चर्चा की है कि जैसे राहुल गांधी जी जो हैं वो अडानी को लेके, भ्रष्टाचार को लेके लड़ाई लड़ रहे हैं, तो मैं भी यहाँ भ्रष्टाचार को लेके ही लड़ाई लड़ रहा हूँ, तो इसमें गलत क्या है।
हम्म हम्म हम्म
तो अभी भी भ्रष्टाचार की बात कर रहा हूँ।
हम्म
अब मैं आप ये देखिए, दो दिन से तीन दिन से जब से बात आई है तो पार्टी जो है वो अभी भी वसुंधरा राजे और भ्रष्टाचार को लेके कुछ नहीं कह रही, वो भ्रष्टाचार की जांच कर रहे हैं। गजेंद्र सिंह शेखावत का नाम लेके कि सब उनकी जांच कर रहे हैं, जबकि वो भ्रष्टाचार जो है किसी सरकार के उस तरीके से आप नहीं किसी के समय में हुआ है, और वो एक अलग टाइप का बिल्कुल इशू है।
हम्म हम्म।
आप उसके अलावा भी और सारे बहुत सारे ऐसे आदर्श घोटाला है या बाकी घोटाले हुए, उनकी आप बात नहीं कर रहे हैं या वसुंधरा का नाम भी नहीं ले रहे हैं, और आप कह रहे हैं नहीं जांच चल रही है और हमने ये किया वो किया, तो कुल मिला के उस मुद्दे पे तो आ ही नहीं रहे हैं जो मुद्दा सचिन पायलट ने उठाया है।
जैसे सचिन पायलट ने कहा है कि इतने हजार करोड़ के घोटाले फलाना ढिमका, इसमें मतलब मेन कुछ स्पेसिफिक उन्होंने बताया कि ये ये मामले हमने पहले कहे थे, जैसे कहा था कि चुनाव से पूर्ण हम ये कह के आए थे।
हाँ, ये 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 देखिए,
हाँ।
ये जब चुनाव में पिछला जो चुनाव था दो हज़ार अठारह का, उससे पहले जब कांग्रेस मतलब बात करती थी तो खुद मुख्यमंत्री जो है उनके उन्होंने टेप दिखाया कि सब हम जांच करवाएंगे, वसुंधरा काल में सबसे ज्यादा घोटाले हुए। और खासकर एक घोटाला था जो कि जो केंद्र में जब बीजेपी की सरकार थी दो हज़ार चौदह के बाद, तो इन्होंने एक खनन जो विभाग है इन्होंने एक कोई इशू किया था, एक रूलिंग इशू की थी, जिसके खिलाफ जाके यह अशोक सिंघवी एक आई ए एस थे जो प्रमुख सचिव थे उस खनन डिपार्टमेंट के, उन्होंने उसके बावजूद उसको नहीं माना और खानों का आवंटन वगैरह किया, उसको माना गया पैंतालीस हजार करोड़ का जो है वो घोटाला, उसमें वो अशोक सिंघवी फरार भी रहे।
हम्म
तो उसको लेके वो बड़ा मुद्दा है कि भाई इसमें आपने वादा किया था, आपके देखो टेप मैं सुनवाता हूँ, उन्होंने वो मीडिया को टेप भी सुनवाए।
हम्म।
और इससे पहले जब दो हज़ार आठ में जब था कि एक इन्होंने वो पिछली सरकार में, जब उससे पहले जब थे, इनकी पहले ना नौ से पहले भी, तेरह से पहले जो सरकार थी उसमें भी था कि इन्होंने माथुर आयोग बनाया था घोटालों की जांच के लिए, पर उस आयोग को एक शायद सिंपल एक पत्र के माध्यम से बनाया था, तो उसमें कोई वैधानिक उसकी वो नहीं थी, रैली मतलब वैधानिक रूप से सही नहीं था वो आयोग, तो हाई कोर्ट ने उसको रद्द कर दिया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने वो भी बोला देखिए माथुर आयोग बनाया था वो भी आपने एक तरीके से वैधानिक रूप से उसको नहीं देखा और वो रद्द हो गया। और अब आप जो है चुपचाप हो पिछले साढ़े चार साल से, जबकि आपने भाषणों में बात कही थी।
हम्म।
तो वो, वो दिखाना चाहते हैं कि देखिए ये दोनों जो है आपस में एक दूसरे से मिले हुए हैं, और एक बार ये और एक बार मैं, एक बार एक मैं, ये चल रहा है इस प्रदेश में।
हम्म। हम्म। अच्छा, इसमें कोई जाहिर सी बात है जब सचिन अनशन पे बैठे तो इसमें जो कांग्रेस के कुछ लीडर भी आए होंगे, निश्चित रूप से वो सचिन पायलट के गुट के ही लोग रहे होंगे। कौन कौन लोग उसमें मौजूद रहे प्रमुख रूप से?
हाँ, नहीं देखिए, प्रमुख रूप से तो क्या था सचिन, ये इसमें सचिन ने थोड़ा सा एक स्ट्रेटेजिकल थोड़ा सा मूव लिया अपना। उन्हें पता था कि संख्या बल जो है आज के समय में उनके साथ उतना नहीं है जितना कि अशोक गहलोत जी के साथ है।
अच्छा। हम्म।
तो उन्होंने पहले से ही ये बात कहना शुरू कर दी थी कि कोई विधायक, कोई मंत्री इस धरने पे नहीं आना, मैं खुद बैठूंगा। क्योंकि अगर कोई मंत्री या विधायक आता उनके पक्ष का तो गिनती होती, और गिनती होती तो अगर आप मानिए तीन चार लोग आ भी जाते तो उसमें उल्टा वो फंस।
हम्म। हम्म। फिर वो धरने को फेल करार कर दिया जाता कि सिर्फ धरना फेल रहा।
हाँ
हम्म।
हाँ, तो इसलिए उन्होंने पहले ही, तो इसलिए ऐसा कोई मंत्री या कोई विधायक नहीं दिखा। जो वैसे दूसरे नेता थे जो आसपास रहने वाले वही थे, और बाकी उन्होंने कहा था पब्लिक साथ बैठेगी तो पब्लिक जो जो भी दूर दूर से वो अपनी बुला सकते थे, तो उन लोगों को उन्होंने बुलाया। पर ऐसा कोई प्रॉब्लम।
मुझे लगता है कि ये उनका निजी निजी सेटलमेंट है और ये अशोक गहलोत पर कम, केंद्र जो नेतृत्व जो है इनका, उस पर दबाव बनाने की टैक्टिक ज्यादा लगी मुझे ये।
हाँ, अब देखिए, अब जिस तरीके से जब से इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसके बाद जो इनका केंद्रीय जो लीडरशिप है, अब उसको आप हाई कमान कह दो, आला कमान कह दो, तो वो खुलकर पूरी तरह जो है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के साथ आ गया, भले वो जयराम रमेश हो, भले रंधावा हो, हाँ हाँ, पवन खेड़ा, मतलब अभी जो भी आपको फेस दिखते हैं कांग्रेस में, उन्होंने सबने जो है खुल के ये बोला कि नहीं सब बाकायदा उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तुरंत ही जयराम रमेश का एक प्रेस नोट जारी हो गया कि अशोक गहलोत सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है, बहुत अच्छी योजना है उन्होंने।
हम्म। हाँ, जयराम रमेश ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस की बाकायदा इसको लेकर। हम्म। हाँ, बढ़िया लीडरशिप रही है उनकी।
हाँ
हाँ।
हाँ, बढ़िया लीडरशिप है। तो इससे तो एक बात तो क्रिस्टल क्लियर हो गई कि अब जो है वो सचिन पायलट के लिए कोई भी महत्वपूर्ण भूमिका नहीं होने जा रही है।
हम्म
इसमें आप ये कह सकते हैं कि शायद वो एक दबाव बनाने के लिए उन्होंने अनशन किया हो कि अब जो चुनाव आ रहे हैं तो उनके जो गुट के नेता उनको कहीं सेटलमेंट हो जाए उनका।
हम्म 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 हम्म।
अब कैंडिडेट चुनने में देखिए अब तो पूरा निकल गया, पर हर आदमी चाहता नहीं कि चलो तो
नहीं, इसमें ऐसा भी हो सकता है कि वो ये भी ऊपर से सेटलमेंट कराने की कोशिश करें कि साहब जब टिकट बटेंगे तो मेरे लोगों को कितनों को टिकट बटेगा, कि मेरी कहाँ से है, ये भी एक दबाव होता है।
हाँ। और अब मैं तलवारें इतनी ज्यादा खिंच गई है ना कि अब जो याद होगा आपको दो हज़ार बीस के बाद से ही जब ये चले गए थे मानेसर उन्नीस विधायकों को लेके, तब से ही जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं वो बहुत ही ज्यादा खफा है। उन्होंने तब भी इनको नाकारा, निकम्मा और क्या क्या कहा था।
क्रिएटर का था।
और उसके बाद भी, हाँ, और उसके बाद भी जब भी मौका मिलता है तो वो बिल्कुल कोई कसर छोड़ते नहीं है इनको कहने के लिए। और अक्सर वो कहते भी रहते हैं कि सब रगड़ाई नहीं हुई, रगड़ाई नहीं, और ये भी पूछते रहते हैं और कितनी रगड़ाई चाहिए <laughs> किसी, क्योंकि काफी में।
हम्म। हाँ। अच्छा, इसमें आज सचिन ने जो बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद मीडिया से कुछ बात भी की है उसके बाद अनशन खत्म होने के, इन्होंने कहा है कि मैं अब आगे जो है आला कमान से बात करूंगा।
हाँ,
क्या बात करेंगे आला कमान से?
आला कमान, अब आला कमान भी तो यही है। एक्चुअल में समस्या ये है कि गांधी परिवार जो है वो अपनी चीजों में इतना उलझा हुआ है, भले उसमें राहुल की सांसदी चली गई हो, उसके अलावा आप देखोगे सारे के सारे लोग जो है, कभी नेशनल हेराल्ड का मामला आ जाता है, कभी कोई मामला आ जाता है।
हम्म हम्म
वाड्रा जो है वो रॉबर्ट वाड्रा, उसके ऊपर भी जांच के लिए बीजेपी जो है बीच बीच में कुछ कुछ करते रहते हैं। तो आला कमान तो यही लोग हैं भाई।
हम्म
आला कमान आप मान लो अशोक गहलोत है, आला कमान आप मान लो जयराम रमेश है, वेणुगोपाल हैं, खड़गे हैं।
हम्म,
और खड़गे भी आप देखिए, खड़गे का कोई बयान नहीं है। तो आला कमान तो और कौन है?
हाँ, कर चुके हैं।
आला कमान तो और कोई है ही नहीं, यही यही नेता आला कमान है इस वक्त तो।
हम्म। सचिन सचिन पायलट की तो बड़ी दयनीय स्थिति लगती है मुझे कि उनके बारे में उन्हें उनके बारे में कोई भी स्टैंड क्लियर करने के लिए जयराम रमेश, पवन खेड़ा जिनकी कोई औकात नहीं थी, उन जैसे लोगों को प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं राहुल गांधी।
तो यही। हाँ
अपनी तरफ से कोई बयान नहीं है, सोनिया गांधी की तरफ से कोई स्टेटमेंट नहीं है। और दिल्ली में तो चर्चा ये भी है कि सोनिया गांधी ने, ये गुलाम नबी आजाद ने कहा है अपने इंटरव्यू में कि सोनिया गांधी ने जब ये इन्होंने अध्यक्ष पद छोड़ा था राहुल गांधी ने, उस समय सोनिया गांधी ने साफ कहा वहां पार्टी के नेताओं के सामने कि राहुल गांधी मेरे कहने सुनने से बाहर है।
हाँ। हम्म, हाँ, नहीं आप ये देखिए, अगर राहुल युवा एक टीम थी, यूथ थे, तो उसमें आप अकेले जो है सचिन पायलट ही बचे हैं उस यूथ टीम में।
हाँ, ये फिफ्टी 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 वाली टीम है, अंडर फिफ्टी वाली कह सकते हो, यंग टीम सब खत्म हो गई है।
हाँ हाँ। और और मेन चीज ये है कि राहुल गांधी, तो मुझे लगता है कि जो पिछले दिनों जो भी कुछ हुआ है उस पर राहुल गांधी कुछ हद तक हमेशा शुरू से जो है सचिन पायलट के पक्ष में रहे हैं। पर गांधी परिवार कहते थे कि तीन वोट है तो उसमें से अगर राहुल गांधी का सिंगल वोट जो है वो कभी मेजोरिटी नहीं हो सकता है।
हाँ
तो मेजोरिटी जो जो बाकी जो दो वोट है गांधी परिवार के वो दूसरी तरफ चले जाते हैं।
हाँ।
तो, तो राहुल गांधी ने चाहते हुए भी अपना कभी एक कोई स्ट्रांग जो है सचिन को बार बार आश्वासन देके वो करते रहे कि भैया अभी आ रहा है, समय आ रहा है, पर वो समय आते आते साढ़े चार साल बीत गए।
हम्म। हाँ
और अब राहुल गांधी जिस तरीके से खुद उलझे हुए हैं, उनका खुद का अभी क्या कानूनी लड़ाई है, क्या करेंगे, तो मुझे लगता है उन्होंने भी कहा होगा दोस्त यार अब तू अपना देख ले, अब अनशन पे ही बैठ जा।
हाँ, वो सही बात है। और इसमें जो है ना, मैं आपको बताता हूँ, मैं हम हम लोगों ने पहले भी इस पे चर्चा की थी। भारत जोड़ो यात्रा का इसमें बहुत बड़ा योगदान है। अशोक गहलोत और भूपेश बघेल इसमें मेन फाइनेंसर थे। अशोक गहलोत ने वहीं से कन्याकुमारी से इसका मैनेजमेंट शुरू कर दिया था। पहले दिन रिसीव किया था राहुल गांधी को अशोक गहलोत ने। उसकी वजह से भी राहुल गांधी, मुझे लगता है कि उन्होंने सचिन की तरफ से आंख मूंद ली।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये भी एक मेन रीजन था।
देखिए ये आज जो है अगर देखोगे कांग्रेस जो है वो तीन स्टेट में है, जिसमें से कि दो स्टेट में इस साल चुनाव होने हैं।
हाँ।
और हिमाचल में आइए, हिमाचल खुद ही अपने खर्चे निकाल, कितना बड़ा छोटा स्टेट है, वहां बड़ा मुश्किल होता है।
हम्म,
पर ये तो बिल्कुल एक माना जाता है कि जो कांग्रेस के जो अभी जो भी फंडिंग है वो ज्यादा राजस्थान से ही फंडिंग है, तो ऑब्वियसली जो यहाँ नेता होगा। पर ये कुछ परिस्थितियां बनी थी कि जिसमें लगा था कि अब गहलोत साहब चले जाएंगे यहाँ से, जो खासकर जो पिछले साल सितंबर में था कि भाई इनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जा रहा है, तो और सचिन को भी उस वक्त पूरा भरोसा था कि बस मुझे कुर्सी पर, वो उतावलापन वही उनको ले डूबा जो उतावलापन था, और चूंकि एक रंजिश तो चली आ रही थी दोनों के बीच में, तो वो उन्होंने कहा यार ये मुझे मिले ना मिले राष्ट्रीय अध्यक्ष, तुझे मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं लेना दूंगा।
हम्म, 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 हम्म।
तो और दूसरी एक
असल में अशोक गहलोत को मुझे लगता है कि परेशानी ज्यादा ये भी है कि सचिन पायलट को ना मिले, अगर शायद कोई तीसरा आदमी होता तो शायद गहलोत को छोड़ देते।
हाँ हाँ बिल्कुल, मुझे लगता है वो वो थी बस।
वो सचिन पायलट से इतने खफा है कि सचिन पायलट को ना बनूं और ना आगे बनने दूं।
हाँ, मेन चीज यही थी उस वक्त। अगर शायद ऐसा कोई फार्मूला निकल आता ना कि भाई ये सचिन मैं चलाऊंगा, राष्ट्रीय अध्यक्ष बनूंगा, मेरी जगह किसी और नेता को बना दो, मेरे गुट के बना दो, पर मुझे लगता है उस वक्त बात नहीं बनी थी।
हाँ
तो और इनके गुट के जो नेता हैं, और ऑब्वियसली जो संख्या बल है वो तो अशोक गहलोत के साथ थी
हाँ। हम्म
भाई, बारह पंद्रह तो निर्दलीय इनके साथ हैं, बाकी कांग्रेस के देखिए जहां वो होता है ना, जहां लाठी होती है वहीं भैंस होती है, तो जिसके पास है तो आप अगर साठ लोग भी इनके पक्ष में आ जाते हैं तो वैसे ही सरकार गिरने वाली स्थिति आ जाती है।
हम्म
साठ सत्तर जो है, पिछली बार इक्यासी से नब्बे लोगों ने तो साइन कर ही दिए थे वो, या आप कह सकते हो कि किसी को जबरदस्ती करवाए गए थे, जबरदस्ती लोगों ने बोला बिठा लिया था, पर जो भी कुछ हुआ पे कोई कार्रवाई नहीं हुई।
हम्म हम्म
सचिन अभी भी इस बात को कहते हैं कि साहब वो जो विद्रोह हुआ था उसकी कार्रवाई आज तक नहीं कर हुई, नोटिस जारी हुआ उसका जवाब नहीं दिया गया।
हम्म, बिल्कुल सही बात है। वो तो वो तो कुछ था ही नहीं वास्तव में, वो तो सब दिखावा था, ड्रामा था। तो इसमें अ, कुछ सोशल मीडिया पे लोगों के नाम भी आ रहे हैं सामने जो कि यहाँ मौजूद थे। कौन महेश शर्मा है, अभिमन्यु पूनिया, और शर्मा, ये सब
नहीं, ये प्रोमिनेंट ऐसे, हाँ ऐसे कोई प्रोमिनेंट जो है, हाँ।
कोई पूर्व सांसद और कोई पूर्व विधायक भी पहुंचे, सुचित्रा आर्य, शंकरलाल मीणा।
हाँ, ये आप इनको, ये अभी कोई ऐसे अभी लाइमलाइट वाले नहीं है।
हाँ, फिलहाल वाला वर्तमान वाला कोई नहीं है इनमें से।
आ, हाँ, ऐसा कोई विशेष कोई बड़ा,
तो अब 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 इसमें आपको क्या नजर आ रहा है, अब आगे क्या होने जा रहा है?
हाँ वर्तमान वाला कोई बड़ा चेहरा ऐसा नहीं है। मुझे मुझे ये लग रहा है कि अ, अशोक गहलोत जी की पूरी कोशिश होगी कि इस अ, मुद्दे पे कोई स्ट्रांग एक्शन जो है कांग्रेस की तरफ से सचिन पायलट पे लिया जाए। मतलब वो तो ये बिल्कुल चाहेंगे सौ प्रतिशत। और सचिन पायलट को भी पता है कि अ, इस वक्त जो है कांग्रेस जो है वो पूरी तरह गहलोत साहब के कहने पे है।
हम्म
तो मुझे लगता है माइंड मेकअप होगा, उसमें नोटिस आता है या निष्कासन होता है, निलंबन होता है।
हम्म
क्योंकि देखिए जिस Election मोड में अभी चले गए हैं अशोक गहलोत, तो वो पूरी तरह ये बोल रहे हैं, जो वीडियो भी जारी हुआ है कि सब ये घोषणाएं मैंने की हैं, ये फायदा हो रहा है, दो सौ यूनिट बिजली है, इतने स्कूल खोल दिए, पच्चीस लाख इलाज दे दिया, राइट टू हेल्थ दे दिया, मतलब सारी योजनाएं। तो उस सरकार एक तरफ तो वो गुणगान कर रहे हैं कि साहब देखो हम बिल्कुल Election उसमें जा रहे हैं और हमारी सरकार रिपीट हो, एक तरफ अचानक ये एक एक एटम बम टाइप से गिर गया कि साहब ये अनशन जो है आ गया और भ्रष्टाचार पे कुछ नहीं है, और बीजेपी को एक मौका मिल गया है कि साहब आप तो इसके खिलाफ भी अनशन करो, इसके खिलाफ भी, तो मतलब आपके अंदर ही जब घर संभाल नहीं रहा तो आप स्टेट कैसे संभालोगे, तो उनको मौका मिल गया।
हम्म हाँ, पार्टी कहते हैं ना कि अपोजिशन विद इन, अंदर या पार्टी में ही आपकी अपोजिशन पैदा होती है।
हाँ आप, हाँ, और जब क्या होता है एक एक सुर में कोई नेता अगर विद्रोह करता है तो फिर बाकी भी धीरे धीरे जो है उसको और विद्रोही सुर मिल जाते हैं। दिव्या मदेरना पहले से ही आप देखोगे कि जो ओसिया से विधायक है वो पहले ही सरकार के खिलाफ विद्रोही सुर अपनाती रही हैं, और भी नेता इनके हाँ खुल के बोलती हैं।
हम्म हाँ, वो तो खुल के बोलती हैं। हम्म,
तो जब ऐसा होगा तो पब्लिक में मैसेज क्या जाएगा। तो मुझे लग रहा है कि अ, अशोक गहलोत जो है उनकी तो कोशिश यही होगी कि इस पे कुछ एक्शन होना चाहिए, क्योंकि पार्टी ने कल रात ही मान लिया था कि पार्टी के खिलाफ है। अगर जो चीज पार्टी के खिलाफ है तो, तो नीति के बड़े घुने हुए नेता है और बड़े मजे हुए नेता, मुझे लगता नहीं कि अशोक गहलोत छोड़ने के मूड में है इस अवसर को, क्योंकि मौका भी।
हम्म, वो तो छोड़ेंगे।
हाँ
मुझे लगता, अच्छा इसमें बस मुझे एक चीज आप थोड़ा सा अपने विवेक से थोड़ा सा बताइए कि सचिन ने जब ये किया होगा तो दो चीजें रही होंगी, एक प्लान ए होगा, एक प्लान बी होगा। प्लान ए तो ये था कि भाई अशोक गहलोत के खिलाफ ये मेरा खुल के एक तरह का आप विरोध है, हाई कमान को मैसेज देने का, और वो मैसेज अगर नहीं देता तो प्लान बी उनका क्या होगा, ये क्या सोच?
बिल्कुल। देखिए प्लान भी तो, हाँ प्लान भी तो मेरे हिसाब से उनके लिए जो सबसे अच्छा है ये कि भाई वो निकल के एक नई पार्टी बनाए और उनके अस्तित्व।
हम्म। हनुमान बेनीवाल तो मिल के लड़े।
हाँ <laughs> नहीं, आज लोगों ने हनुमान बेनीवाल को भी खोजा वहां।
<laughs> वो तो वो तो खुली ऑफर दे रहे हैं हनुमान बेनीवाल तो।
हाँ, हनुमान बेनीवाल को लोगों ने खोजा है और ये भी बड़ी चर्चा चली कि हनुमान बेनीवाल आ सकते हैं संसद में। तो मैंने कहा अगर वैसा, मुझे तो भरोसा नहीं था कि ऐसा हो जाएगा, क्योंकि ऐसा होता तो कांग्रेस को और मौका मिल जाता और कार्रवाई करने का जल्दी।
नहीं नहीं नहीं। हाँ हाँ। हम्म
तो अगर देखिए सचिन पायलट के लिए कांग्रेस में इंतजार करेंगे और जैसा माहौल इस स्टेट का है, रिवायत है यहाँ की कि भाई एक साल ये सरकार, एक एक टर्म में एक टर्म में वो सरकार, और अगर ये सरकार जाती है तो पांच साल तो गए, तो अट्ठाईस तक कुछ नहीं है।
हम्म
और अगर ये सरकार आ जाती है
हम्म
तो सहरा जो है किसी और के ही, दूल्हा कोई और ही बनेगा भाई, जो सरकार चुनाव में जाएगा तो भी पांच साल चले गए।
हम्म
और फिर नेतागिरी में अगले पांच साल किसने देखे हैं क्या परिस्थितियां बनेंगी। भले आज के टाइम में सचिन पायलट यंग हैं, बहुत एज नहीं है, बयालीस बयालीस साल ही उनकी उम्र है, पर आप ये लगाइए कि वो आगे पांच साल और फिर उसके बाद क्या होगा और अगली सरकार कैसे बिहेव करती है। और अगर आप मान लीजिए एक परसेंट के लिए अशोक गहलोत दोबारा बनते हैं तो आपको लगता है कि वो इनको कांग्रेस में जीने देंगे?
हम्म।
और अगर बीजेपी बनती है तो पांच साल के बाद किसने क्या देखा है, तो बड़ी लंबी वो हो जाती है। तो बेहतर तो यही होगा।
और सचिन पायलट के सामने मुझे लगता है कि बीजेपी में जाने के विकल्प भी खत्म हो चुके हैं।
हाँ, बीजेपी को देखिए ये दो हज़ार बीस में चले जाते
लेट मतलब मुझे लगता है काफी देर होगी, दो साल पहले अगर होते तो बात कुछ और होती।
हाँ, काम बिल्कुल। अब बीजेपी में आपको ना ऐसा स्कोप नहीं है किसी नए नेता के लिए, खासकर राजस्थान में। ये सेंट्रल में जाके उनको एडजस्टमेंट हो जाएगा तो समझ में आ सकता है, पर राजस्थान में एडजस्टमेंट का कोई स्कोप नहीं है।
हम्म।
और ये राजस्थान में,
यहाँ वैसे ही है, यहाँ तो छह सात दावेदार बैठे हुए हैं पहले से ही।
हाँ, ये ये खुद को राजस्थान में एडजस्ट करना चाहते हैं, ये बड़ी समस्या है।
हम्म।
मतलब जैसे सिंधिया ने खुद को दिल्ली में एडजस्ट कर लिया, तो अगर ये भी,
और उन्होंने मध्य प्रदेश का मोह छोड़ दिया, उन्होंने सीधा दिल्ली चले गए।
हाँ, तो ये भी अगर ये ऐसा कर लेते तो इनका सारा का सारा मोह जो है वो राजस्थान में पड़ा हुआ है।
हम्म
तो ये राजस्थान का मोह छोड़ेंगे तो हो सकता है कि आगे थोड़ा सा बाकी जो इनके कांग्रेस के इनके पूर्व के बड़े नेता रहे हैं जो बीजेपी ज्वाइन करके अभी थोड़ा सत्ता का एक सुख भी ले रहे हैं, तो ये पर मुझे लगता है संघर्ष में ही विश्वास लग रहा है अभी तो फिलहाल सचिन का कि भाई पार्टी के अंदर भी लड़ूंगा।
हम्म
और उनका एक देखिए एक जो फैन फॉलोइंग है ना, वो तो आ ही जाती किसी भी नेता की जो होती है,
हम्म, सही बात है। मुझे अब मुझे लगता है कि सचिन ने जो जितनी भी अब ये काम किए हैं, अब धीरे धीरे वो जितना केंद्र पे दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं अपने नेतृत्व पे, मुझे लग रहा है कि कुछ चीजें एडवर्स जा रही हैं, उनके खिलाफ जा रही हैं।
तो इकट्ठा। हाँ, अब तो खिलाफ, अब तो देखिए आज के अनशन के बाद तो सब कुछ खिलाफ ही हो गया है।
जब पार्टी ने कल रात ही आपको ये संदेश दे दिया था कि आप अनशन मत करिए, और पार्टी ने बड़ा स्ट्रांगली इसको मतलब मना भी किया, तो जब आप नहीं मानते हो तो, और फिर आज जो बैनर पोस्टर जो भी आपने लगाए तो उसमें भी आपने कहीं ना कहीं न्यूट्रल रहने की, या पार्टी से अलग होके क्या होता है, जो आप मुख्यमंत्री रहा हो और जो पार्टी का अध्यक्ष रहा हो, तो वो उसके लिए न्यूट्रल क्या आप कैसे कहोगे कि आप इंडिविजुअल कोई राजनीति थोड़ी होती कि मैं अपने लिए अनशन कर रहा हूँ, मैं भाई अटैक तो आप मिला के अपनी सरकार को ही कर रहा हूँ।
बिल्कुल। हाँ, कटघरे में तो आप अपनी सरकार को खड़े कर रहे हैं, बिल्कुल। इनके लिए इनके लिए मुझे लगता है कि दो हज़ार बीस में जो इन्होंने बगावत की थी उसके बाद या तो एक उस समय ये बीजेपी चले गए होते, या फिर इनके सामने विकल्प ये था कि बिल्कुल शांत रहें और पार्टी को फिर से सत्ता में लाने के लिए कोशिश करें और उस समय डील करें जब दोबारा दो हज़ार तेईस में अगर चांस बने।
हाँ, कटघरे में आप और ये, हाँ, अब इनके अभी पार्टी को सत्ता में लाने वाली स्थिति तो इनके आगे यूं नहीं है कि इनसे ये जब उप मुख्यमंत्री भी थे तो भी ये अपने डिपार्टमेंट में बहुत कुछ नहीं कर पाए, क्योंकि वहां भी क्या मुख्यमंत्री ने इस तरीके से चीजों को लगाया हुआ था कि ये बहुत कुछ कर ही नहीं पाते थे।
हाँ, वो उनके सिग्नेचर के बिना कुछ होता ही नहीं था। हम्म।
हाँ, तो उस वक्त जो एक एक कहते हैं ना, एक अंदर की घुटन थी, तभी तो दो हज़ार बीस में निकल लिए थे ये। भाई सरकार बन के बामुश्किल डेढ़ साल हुआ था, तो डेढ़ साल में इतनी घुटन हो गई थी कि इनको निकलना पड़ा कि भाई मैं बगावत वाली स्थिति आ गई।
हाँ। हम्म।
तो कोविड का टाइम था।
हम्म। सही बात है।
तो आप ये मानिए कि अब इस वक्त तो सरकार जो कांग्रेस चुनाव में जाएगी उस पर राहुल गांधी, ये सचिन पायलट का चैप्टर हो गया है क्लोज।
बिल्कुल।
अब ये जितना बोलेंगे उतना इनके खिलाफ जाएगा।
हाँ, अब तो मुझे लग रहा है कि अभी अपने कुछ दो चार पांच जो साथी हैं उनको टिकट दिलवा दें तो बड़ी बात है, वरना ऐसा भी हो सकता है कि अशोक गहलोत उनके भी टिकट कटवा दें इस बार, ये भी संभव है।
और हाँ, वो वो भी सीधी अभी इनके इनके गुट के एक नेता को किसी एक गैंगस्टर ने कोई धमकी दी, मुकेश भाकर को शायद, तो सरकार ने सिक्योरिटी अवेलेबल नहीं कराई।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो इनके गुट के जो नेता है, या जो बिल्कुल जिनको पता है कि यार अब थोड़ा बहुत ये नई पार्टी बना लेंगे हमारा, एक, एक दो चेहरे थे वहां पे ऐसे दिखे जिनको ये लग रहा है कि भाई सचिन ने कांग्रेस से तो मिलेगा नहीं, सचिन कोई पार्टी वार्टी बना ले तो हो सकता है हमें वहां से टिकट मिल जाए।
हम्म। चलिए,
तो ऐसे लोग वहां दिखे।
देखते हैं क्या होता है, आप नजर बनाए रखिए और नेक्स्ट डेवलपमेंट जब होगा तो आपसे मुलाकात होगी, फिर बात होगी।
बिल्कुल। पहले तो जयराम रमेश का इंतजार करेंगे शाम को क्या आ रहा है वहां से।
हाँ, देखते हैं उसमें क्या होता है और चर्चा होती रहेगी। हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद विनोद जी, नमस्कार।
नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।